को एक नदर देख लेते हैं फिर हम चर्टर नबर थी की तरफ सलते हैं HTML elements are used to describe the structure of the page कि HTML के जो elements होते है normally वो अभी CSS भी आएगा आगे तो HTML जो है वो structure बनाने के गाम आता है और किसी कमरे का किसी घर का structure यह होता है कि वहाँ पे खड़की दर्वास के दर है तो इसका यह heading का होगी, sub heading का होगी, paragraphs कहां पर रोंगे तो यह इसका structure है They also provide semantic information के emphasize को कहां पर place करना है definition और acronym वगरा कैसे और कहां पर use होगी यह semantic tags जो होते हैं जो screen पर नजर नहीं आते आपको visually और लेकिन semantic information आपको provide कर रहे होते हैं आपके browser को अच्छा यह मुझे याद पढ़ रहा है यह chapter 3 भी हमने पढ़ दिया था हां assignment मैंने दिया था list बनागे लाने की recipe की website मैंने बोली दी ना तो अच्छा यह सब लगोंने जो जमा करवाया assignment था एस प एक नजर महरत है अभी तो मुझे याद ही नहीं था कि मैंने यह वाला दिया भाई assignment well भाई यह CV क्यों बनाई गिया तुम लगोंने क्या हुआ internet बंद हुए क्या CV का assignment था जो CV का assignment था वो तो पुराना पहला assignment था क्या हुआ यह क्या हुआ internet बंद हुआ अभी यह क्या हुआ internet बंद हुआ अभी वो रिफ्रेश करने जर फातम हो जाता है यह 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 गोड़ यार क्या बाव है इस पर तो number वाले list लगाना था न अच्छा नी यह भी ingredients है तो बनाने का तरीका कहा लिखा वे बाई अच्छा स्टैप्स यह photo के साथ है स्टैप्स यह photo के साथ है गोड़ यार सही है इस अच्छा ने वीडियो भी लगाई है मुनीब कौन है मुनीब सीवी वयला थोड़ी ना बनाना था रैसेपी वयला दिया था ना सीवी वयला तो पुरान हो गिया अब यह कोन है हमारा अच्छा डेव बुखारी यह टेंप्लेट से बनाया है और खुद से कोड लिखा है कोई नहीं है कोई तो होगा जिसने बनाया है इसलिए आय नहीं है अच्छा नहीं बनाया तो अच्छा बनावा भी रियक्ट पर यह प्लेन अश्टमन दस्पे नहीं बनावा अच्छा यह नहीं चल रहा है किसका अरीब अरीब देन अच्छा बहुत बहुत जिन लोगों ने ये ये वला नहीं बनाया क्या मुलते हैं इसको आफका रेशिपी वाला और उसमें बुलेट प्वाइंट्स अर यह लिस्ट यूज़्वा तो अब हम वेल आगे बढ़ते हैं भी इसको क्या बता रहे ही यह तो हमने डिसकस कर लिया था कि order list, unorder list और definition list क्या होता है अच्छा यह order list का जो है वो क्लासिक्स इंटेक्स है आप इसी को देखके exactly copy करेंगे तो आपके वाज भी ऐसा ही result आजाएगा markups तो अब हम समझ चुक है markups काम कैसे करते हैं तो जस्ट अमें यह सीखना रह गया है html में जो बचा अवायटा में सीखने का वो क्या है वो यह है कितने और markups मौजूद हैं जो आमें अभी तक नहीं पदा एक तो वो हमें या तुम उठो जारा पानी लेकर आजो मैं अच्छा definition list जो वो भी बहुत ही simple सी है ठीक है DL करके आप लिखते हो definition list अच्छा अब उसके बात जो हमारे पास चीज है कि अगर कभी हमें nested list बनानी पड़ गई तो हम कैसे बनेंगे nested list का मतलब है कि एक list होगी उसके अंदर एक और list होगी अगर हमें ऐसा करना पड़ गया तो हम कैसे करेंगे याद क्लास में गर्मी बढ़ती नहीं जा रही है है ना अबे 26 पर नहीं चल रहा भाई वो बटन दबाओ जरा माइनस वाला उसके वो रूम का टेंपरेचर तुम्हें चब्ड़ दिखा रहा है हवा भी नहीं आरी है मतलब ठंडी आरी है हवा या गरम आरी यार ऐसा जो सकता है यार जारा आपी ज़रा जाएं दुबारा यह असा ना काउंटर पर कोई होगा बैठावा तो उनसे कहें कि वो एसी चलना बंद होगा है जब आप लोग आया तो उस वक्त तो सैट होगा तो काफी अपी गरमी बढ़ना शुरू होगी है चानल यार यह वाला एसी ना काम नहीं करता है करें तो बढ़ा कर देखो तो ना काम कर रहे हाद उड़ा कर देखो था रहा वो काम कर रहे हैं अड़े पाई वर करना है वोल एसी, साथ पर जो, सही है, अपर वो लास्ट वल एसी के साथ क्या किया है भाई तुम्हें वोने, देख लो, सही है, टंडी हुआ दे रहे हैं, नहीं नहीं है, बस देखे हैं उसको फुल कर दें हैं, अचानक मैं क्लास में गर्मी बढ़ना शुरू हो की, इसलिए मैंने आपको बलागा, क्याहाय हैं, यहीं हैं, यहीं हैं, लावाँ हैं, यहीं है। 不ह भी सब्सक्रांक मैंप्हें लावाट को理 हैं, यहीं हैं, पांसैंदो, पुम्हें हैखा रहाँ लावचा हैं, लैसैंदो, मैंद Romans describe vere來 more श'that, आप अचाय कोर्नर पर लास्ट में जो ऐसी के साथ बैठा वा स्टूडेंट्ट, जा चेक करो वह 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 चल रहा एसी सही वह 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 नहीं चल रहा एख खड़े होके हाथ उठाओ ना बैटे बैटे इसना वाव खड़े होके तर छेक करो तंडी यहाद एरहा हो गर्मी बढ़ती है नगर तो इंटेलेक्ट्टॉल पर पहीं चला जाता है जब ही तुमने देगा है शायर होते हैं जो राइटर होते हैं जब उनको शायरी करनी होते हैं चले जाते हैं बंगलादेश की पाड़ियों के उनको पुरसुकून जगा चाहिए होती है मरीवरी टाइप की भूर्बन टाइप की जगा है जहां पर फ्रेश एर होती है वेल अच्छा भाई अभी इदर मुतवज्ज़ हो जो सब लोग ना देखो नेस्टेड लिस्ट यह जो बता रहे हैं यह बताना यह चाहरे हैं कि कभी अगर आपको लिस्ट के अंदर एक और लिस्ट बनानी पड़ जाए जैसे आपने MS Word में, Word Processing Software में ऐसा आप कर सकते हैं तो आप कैसे करेंगे? तो कुछ इस तरह से आप code लिखेंगे और उसका result कुछ ऐसा आएगा आपके सामने अच्छा, automatically HTML ने इस चीज को सेंस करके कि आपने लिस्ट के अंदर दूसरी लिस्ट बनाई है इसका जो bullet का style तरह वो कोई रशेंगे अच्छा, ये bullet का style जरूरी नि है कि ये two style है आप इन दोनों को इस्तवाल करें ये bullet का style आप बिल्कुल भी change कर सकते हैं यानि इसकी जगा पूल-पत्ता बनाना कशा है आपके भई एक-प्टा बना बहार है आपको जरुद पढ़ सकती ऐसा करने की, तो वो CSS के जरीए आपके बास option होता है उसको चेंज करने का, लेकिन जब तक हम CSS नहीं बढ़ते, HTML at least जो minimal चीज है, के bullet के style हलका सा चेंज कर देता है, वो यह करने है, अच्छा, कोड पे जरा गौर कर लेते हैं, तो क्या है जी कोड म हमारे एक तो UL से start element और नीचे ये UL खतम है, that is stands for unordered list, यार कुछ भैतर हो गया है वैसे, यार बस AC के सथ कोई share start तुम लोग मत करना, ठीक है न, तो देखो ये UL के अंदर न, एक है LI, LI का मतलब एक item, list item, उसके बाद इक दूसरा LI है, लेकिन आप नोट करें, ये LI खतम नहीं हो रहा है, इसका मतलब ये जो सारी की सारी चीजे है, ये इस LI के wrap के अंदर है, ठीक है, अब इस LI के रैप के अंदर क्या कुछ है, इतना कुछ है, सही है, ये इत अंदर ये पूरी एक मुकंबल लिस्ट है, ठीक है, और ये जो लिस्ट है, ये जो लिस्ट है वो ऐसी, यूल, शुरू, यूल खतम, अंदर list item है, चार, और इसका result, आपको इस तरह से दिख रहा है, तो ये वाला जो LI था, ये शुरू तो हुआ था, ये शुरू तो हुआ ठीक है, अच्छा, जमाद कितनी मजे हो रही है इसकी, अच्छा, तो अभी जल्दी से आप लोग चले जो, ठीक है, बजू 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 नमास पड़े के फिर हम 740 पे एक्जेक्ली हम यहां पे वापिस बज़ते हैं, ठीक है, 740, बहुत मुश्किल बात त कि नहीं बनी हैं, तो प्लीज यह बना लीजेगा आप यहां से देखकर, यह पर कोड लिखा हुआ है, ठीक हो गया ना, अच्छा, यह चैप्टर की समरी है, यह खुच से पढ़ दीजेगा, ठीक है, समरी पढ़ने की आदत डालनी है आपने, एक दफा मैंने पढ़ दी दी लेकिन यह खुच से पढ़ दी है अपना, अच्छा, अभी हमार पास चैप्टर फूर है लिंक्स, लिंक्स जो है वो क्या होता है, एक्चुल में वेबसाइट जो होती है, पूरी जो पूरा वेब पेज होता है, उसमें बहुत सारे लिंक्स होता है, ठीक है, कोई भी ऐसी आज तक आपने नहीं देखी होगी जिसमें लिंक ना होगी, तो वो लिंक अब पढ़ना सीखेंगे, उसमें क्या टॉपिक्स कवर हो रहे है, क्रियेटिं लिंक बिट्वीन पेज़, कि एक पेज से दूसरे पेज के दर्मियान कैसे लिंक बनाना है, लिंकिंग टू अधर अधरिक्स करते हैं, आपकी track अमिंग करकेशा, यो उसमें ये जहानी से प्रकस्किंद शियाए, पाजुक्त इसको प्लेक्यों, तो यहतनी चीजिया यापर जैगारे विंक, जैनि यूसमें टूसरे प्रकस्ति यहाम पढ़ों करते हैं, कि हम इस्फेरी इसके है स्टे य। पड़ देते हैं, links are the defining feature of the web, because they allow you to move from one page to another page, तो यही वज़ा है कि links जो है, वो web का defining feature है, कि एक जगह से दूसरी जगह जाना ही, actually, जो web browsing जिसको हम कहते हैं, वो web browsing का मतलब यही होता है, कि एक जगह से दूसरी जगह जाना है, ब्राउज करना है, वैसे browsing हम उसको कहते हैं कि आपके हाथ में कोई किताब या उसके पनने इदर से उदर पलट रहे हैं, तो this is called browsing, या आपके पास आपका कोई बैग है बसता है उसके आप उसमें कुछ ढूंड रहे हैं, डिफरेंट जेबों में हाथ डाल रहे हैं, तो that is called browsing, या आप गूम फिर रहे हैं, तो किसी भी जगह पर आप घूम फिर रहे हैं, या किसी आप किसी नई बिल्डिंग में गए हैं, आप उसको हर तरफ से देख हैं, तो that is called browsing, you are walking around, तो browsing इसको इसी वज़े से कहते हैं कि आप वेब साइट पे जब जाते हैं तो उसमें तीन, चार, पाँच पेजिस होते हैं, आप गूम फिर के अर जगह देखते हैं, तो that is called web browsing, या web surfing, surfing बता है, या real life में surfing इसको कहते हैं, तो ठीक है, वो पानी वानी करते हैं, और वो सहरा पे भी करते हैं, तो जीप वेब के दरीए करते हैं, तो मतलब वहाँ पे कुछ खरीदने तो नहीं है ना, बैकरी से, ऐसी ही कहें, बिला वाजय गूम रहे हैं, ऐसे ही तर उदर, मदा आ रहा है, पानी ओड़ रहा है, बीच में लेर के अंदर गुसर संगे, यहां से हो, you will commonly come across the following type of links, अभी तो तीन ताइप उसने शुरूर में बदायती हैं, यहां पे कह रहे हैं यह यार पाच टाइप है, लिंक फ्रों वन website to another, एक website से दूसरी website, link from one page to another, on the same website, एक page से दूसरे page पे, same website, देखें हैं, बहुंकि हों, अबाउड, गैलरी, काउंटेक्ट, छार पेज़ की वेबसाइट टेकें. लिंक्स फ्रम वन पार्ट ओफ पार्ट अफ एवब पेज तो एनधर पार्ट अफ दा सेम पेज. कुछ websites में ऐसा होता है कि आप click करते हैं उपर navigation bar में about में तो वो दूसरे page पर नहीं लिगे जाता है बलके scroll करके नीचे ले आता है तो वो भी एक link की type है कि same page पर आपको different parts पर ले कर जाता है Links that open a new browser window कुछ ऐसे links होते हैं जिस पर click करने से जो link के पीछे जो भी चीज होती है वो एक नए window में open होती है तो वो काम कैसे होगा वो देख लेंगे हम लिंक that start up your email program address and address a new email to someone कुछ links ऐसे होते हैं जिस पर click करते ही email लिखने वाला option आजाता है आपके बास जो भी software आपके बास outlook बहुत सरे लोग use करते है अगर आपने Google Chrome को अच्छे से setup किया है तो click करने पर Google Chrome खुलके Gmail खुलके सामने आजाता है उस पर email लिखी भी आ जाती है आजकर आपने देखो कि WhatsApp का link चला है बड़ा किसी link पर click करते हैं तो WhatsApp की app खुलती है और बकायदा message लिखा बाज आता है इसा वाला link देखा है तो वो भी हम link थोड़ा देख क्योंगे email लिंक पुराना हो गया अब वो गौन यूज करता है अब तो WhatsApp का जमाना है कि आपकी website पर बंदा click करें तो वो एक WhatsApp web खोले और उस बंदे को मैसेज पहले से वाल लिखा वाज़े और बंदे का नंबर भी लिखा वाज़े मतलब एक इमेजन करो कि एक क्या है एक एक हेर ड्रेसर की website तो लास्ट में वाब एक आंटेक्स में लिखा है WhatsApp के मैसेज अन वाटसर तो जैसी में उस लिंक पे क्लिक करूं तो क्या हो WhatsApp web खुल क्या है कि कैसे लगाते हैं अच्छा लेकिन ये सारी चीजे हैं हम करेंगे इंचालला नेक्स फ्लास में ठीक है इस website इस page के आखर में इस चैप्टर के आखर में इन्होंने कुछ इस तरह की website बनाई वे फिल्म फोक के नाम से एक website बनाई वी है हो सके अगर तो ये पूरा चैप्टर पढ़ लीजेगा खुद सही और वो जो इन्होंने website लास्ट में बनाई है वो बना लीजेगा अगर हो सही क्योंके senior class है मैंने जिगर किया था लास्टाइम के गोरे क्या करते हैं गोरे बुक पढ़ते हैं भाई आप अगर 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 नियुक पढ़ते हैं लेकिन गोरे जो हमसे आगे निकल चुने हैं अब उनको घोड़ा बोले हैं तो वो आगे मैं तो आप मूच इडाते रहें कोई फर्ट थोड़ी पढ़ेगा वो आगे है वाई रॉक्ट उसके पास है हमारे कोई है कंपनी जो रॉक्ट बन कि है जहरानी कि होगी आप सब लों को पता है रियलाइजेशन की बाद है कि हम एक आम जो इस क्लास में बैठा वा स्टूड़ेंट है जो चीजें इस्तमाल करता है न उसमें से 10% चीजें सिर्फ ऐसी होती हैं जो यहां मुनिफेक्ट्चर हुई भी हैं पाकिस्तान के अंद क्यों बाइल पर यह है चल रहा है कि क्यों मुवाइल पे यह चल रहा है कि उन्होंने लैसेंस जो लिया बड़ा था अधन्येशन को ता दो संट भी होता Р घॉसमें दो तरह होता है कि यहां मुने फैक्ट्षर करें तो अलग टैंसą और कहीं से बनाबा लेकर आखके वह बना के देती है इनका नाम लिखके भी देती है वो वाइट लेवलिंग कहते हैं इस चीज को तो क्यों मुबाइल वहले वाइट लेवल कर रहे हैं और तो फिर उन पर केस चला अभी पता नहीं वहारें जीते हैं नोकिया पाकिस्तानी कंपनी कपसे हो गई है कैसी बाते कर रहे हैं नोकिया पाकिस्तानी कंपनी है नहीं हो गाई नोकिया कहां से पाकिस्तानी है नोकिया तो शायद जैपनीज कंपनी है भी फिन लेंड ली कंपनी है अभी तो अमेरिकन हो गई है बाई तो अमेरिकन इसली हो इसेंबल तो फिर गाडिया भी सारी यहां बन रही है यह फोर वील गाडिया जितनी भी है यह सब इसके लिए टर्म इस्तमाल होती है यह खुले फॉले फॉर्म में आती है इसके पार्ट्स अलग अलग होता है मतलब एक कंटेनर में अगर 20 बाइके आई है यह 20 गाडिया आई है तो खुले फॉर्म में होता है लकडी के पेंटियों में इसके पार्ट्स पैक होते है तो यह लाते है उसको लागे जोड़ते है और खड़ा हो जाता है वैसे तो ड्रोन भी मंगा होगे न अमरीका से तो जो यह box pack fan होगे नहीं तो यह खुला वहता है। इसको असेंबल घर लागे करना होता है यह खुलावे ना यह मैइक के stand हो यह यह रखुले में होता हैं बॉक्समें जब पड़ा होता है तो आपने निकाल की यह जोड़ने होते हैं तो यह कर रहे हैं पागिस्तानी इस्वत भी लिजास नहीं पड़ी है।। Ustad से मारखागे कि छूगी कि छूटु रहाए aosपरी शेखे दो.. और बद रहाएंगी में कि समय मुई कि सहाय के। कोई मुई मिकैनिकल इंजिनियरिंग के अ कोई अ मौंए इंपता चूई रूपटे टो थूरीज आप बोलो के पाकिस्तान कर किया रहा है अभी राइटनो कर किया रहा है कुछ भी नहीं कर रहा है आप बोलो के कपास हुगा रहा है आम हुगा रहा है ओ भाई कुछ भी नहीं हुगा रहा है जीरो बखड़ा है सब आपका चक्कर लगे ना तो आप देखेंगे कि खेतों में क के लिखो फार्मिंग और कोई अमेरिका के किसी स्टेट का नाम लिखो किसानों ने बावाइदा चैनल बनाए हुए यूट्यूब पे और उनकी टेकनोलोजी देखोगे ना वो ड्रोन से मॉनिटर करते हैं अपने खेतों को वो ड्रोन से एस्प्रेय करते हैं इमेजन कर सकते ह हमारे जो डबल डोर लेके फिरते हैं यह वेगो क्या हिलक्स हिलक्स वेगो वह किसानों के पास होती है वहां पे मतलब किसानों के लिए डिजाइन किये टोयोटा ने ओरिजनली हमारे वह सिटी में लोग बड़ा बॉदरी कगाम समझते हैं उसको प्रीद जो खरीद ले तो आपने देखा हुगा बहुत सारे लोहों को मतलब आते हैं नो यूटीब बगरभ तो कहते हैं यह अमने गाड़ी लिए वो गाड़ी थोड़ी वो ट्रक है बाई किसानों के लिए बनाया हो और किसान उसको प्रॉपर यूस करते हैं हमारे या किसानों के बाद जाए देखो ए हैं जीब सिस्टम चल रहा है कोई टेक नोलजी नीं γणार्मनट को पता भी नीं के कैसान क्या कर रहा है नहीं कर रहा है किछा टो सभी भी थे इन रूममें बट बेंटे वे सब लोग पाकिस्तान में चाय की एफिवाडी कहां चाय का हो रही है मुझे बता हो गया हो नही स कि यह रेवलूशन हो रहा है ना सारा कौफी की वज़ेसे उनका मानना है तो पहली बात तो चाहे हमें पीनी नहीं चाहिए कोफी ठीक कर अगर कौफी भी नहीं हो आरे कौफी इस वक्त आपको बता है अमरीका में एक कॉफी जो है ना वह पाकिस्तानी हजार रुपे तरह यह सब्सक्राइब कोफी पर कुछ नहीं डलवाओ गया तो भी तीन-चार डॉलर का होगा गूगल कर लो स्टारबक्स पुरी दुनिया में आप गूगल कर लो कि न्यू यॉर्क में कैलिफॉर्णिया में जो स्टारबक्स है वह कॉफी कितने का बेच रहा है मैन्यू आपको मि पर फेस्बुक पर उनके पेज बेच मिल जाएंगे ट्वीटर पर पेज मिल जाएंगे वहाज देख लो अगर मेरी बात पर बिलीव नहीं हो तो क्या यहां पे हम कॉफी उगाके उसको भेज नहीं सकते बिल्गुल भेज सकते हैं इसका काम है यह तो ना टेक्नोलोजी में हमें खेतिवाडी का सिर्फ न्यूस पर आपके सियासतदान सिर्फ आपको टोपी कराते हैं कियार हम तो सबसे जादा हमारी एक्सपोर्ट है जरात की और यह कुछ भी नहीं है भाई पाकिस्तान मुसल्मान मुलक है पूरी दुनिया में जो हलाल गोश्ट है उसका एक्सपो पूरी दुनिया में जो इसको मानती है यह गोश्ट हलाल है मतलब अमरीका के अंदर आपको बता है हलाल रेस्टरॉंट होते है न तो वहां जो गोश्ट आ रहे है अमरीका की गौर्मेंट कन्वेंस है कि यह जो गोश्ट फला जगा से आ रहा है हलाल पाकिस्तान का तो हलाल हमारे हैं कमपनी है जो हलाल स्रेटिफाइड गोश्ट एक्सपोर्ट कर रही हो नहीं है, कोई भी नहीं है, होगी कोई एक दो, नाम भी नहीं पता हमें, होगी चाहद, लेकिन सबसे बड़ा एक्सपोर्टर जे हो कोई और है, मेरे खाले ऑस्ट्रेलिया वगर कोई है, दूद तो वो उसमें कहरते हैं, अगर आप उर्दू बोलते हैं और आप कराची में रहते हैं तो आपको नोकरी नहीं मिलेगे, तू क्यों करनी है तूज नोकरी, पागल है तू, नोकरी क्यों करनी है, कॉफ्य हुगा भेज अमरी का, पैसे आएंगे,